जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Defence GYAN यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हम जानेंगे Beretta 92FS pistol के बारे में, जो कि दुनिया की सबसे अच्छी पिस्टलों में से एक है। और साथ में ये भी जानेंगे क्या भारत के नागरिक इसको अपने सेल्फ डिफेंस के लिए खरीद सकते हैं या नहीं। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को पूरे अंत तक जरूर देखें। Beretta 92FS जो पिस्टल है इसको US army द्वारा यूज किया जाता है और ये काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट, ड्यूरेबल और काफ़ी ज़्यादा रिलायबल है। और ये जो Beretta 92FS pistol है ये 10 राउंड को 3 इंच के गोले के अंदर ही फायर कर देती है ग्रुपिंग के अंदर। मतलब जो 10 के 10 कारतूस फायर किए जाते हैं वो बस जो है 3 इंच का डिस्पर्स होते हैं। तो इसी वजह से अमेरिकन जो आर्मी है वो इसको यूज करती है। ये काफ़ी ज़्यादा अच्छी पिस्टल है। दुनिया भर में जो फ्रांस हो, रसिया हो, मतलब बहुत सारे देश इसको यूज करते हैं, बहुत सारे इसको यूज करते हैं, ये फैक्ट बात है। और ये जो पिस्टल है ये सेमी ऑटोमेटिक डबल एक्शन पे आधारित पिस्टल है। इसका जो वेट है वो 945 ग्राम होता है विदाउट बुलेट। इसकी जो लेंथ है वो 8.5 इंचेस है। वहीं बैरल लेंथ की बात की जाए तो वो 4.9 इंचेस है। ये जो पिस्टल है मोस्टली जो है स्टेनलेस स्टील से बनी होती है, मतलब मेटल पिस्टल है। और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यार प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम आपके लिए डिफेंस, हथियार से रिलेटेड, इंडियन आर्मी से रिलेटेड ऐसी ही वीडियो लाते रहते हैं। तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो आप प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, जल्दी से जल्दी हमें चालीस हज़ार सब्सक्राइबर के पास पहुँचना है। Beretta 92FS pistol जो है ये भी nine M M based pistol है, मतलब इसके अंदर जो कार्टेज यूज होता है वो नाइन एम एम होता है, जिसकी मैट्रिक नोटेशन nine into nineteen M M parabellum है। मोस्टली जो पिस्टल फेमस होती हैं वो नाइन एम एम ही होती हैं। बात की जाए इसकी इफेक्टिव फायरिंग रेंज की, तो इसकी जो इफेक्टिव फायरिंग रेंज है वो 50 मीटर है। बात की जाए इसमें जो मैगजीन यूज होती है उसके बारे में, इसमें जो 15 राउंड की मैगजीन यूज हो जाती है। आप इसके पे ऊपर काफ़ी ज़्यादा मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। आप इसमें साइलेंसर और जो कई प्रकार की जो एसेसरी आती हैं वो भी इसके ऊपर ऐड कर सकते हैं। ये तो बात हो गई जो Beretta 92FS pistol है, जिसको इटालियन कंपनी बेरेटा द्वारा निर्मित किया जाता है, उसके कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में। तो अब जानते हैं कि आप भारत के आम नागरिक इसको खरीद सकते हैं या नहीं। Beretta 92FS pistol जो है ये नाइन एम एम पिस्टल है। इसका मतलब ये है जो नाइन एम एम भारत में प्रोहिबिटेड बोर है, इसको भारत के नागरिक नहीं खरीद सकते हैं अपने सेल्फ डिफेंस के लिए, अगर वो लाइसेंस बनवा लेंगे तब भी नहीं। दूसरा अब आता है क्या हम इसको इंपोर्ट कर सकते हैं? इंपोर्ट भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि भारत सरकार ने 1984 में किसी भी प्रकार के जो सिविलियन वेपन्स होते हैं उनके इंपोर्ट पर रोक लगा दी है। तो इसका मतलब ये है कि आप Beretta 92FS जो पिस्टल है उसको नहीं खरीद पाएंगे। तो अब पूछते हैं आपसे एक क्वेश्चन, क्या भारत को Beretta 92FS जो पिस्टल है इसको अपनी जो मिलिट्री है उसके लिए खरीदना चाहिए या नहीं? आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, आप वहां अपने क्वेश्चन हमसे पूछ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।